Hello guys, welcome back to my channel Value of Trading. I hope it was great trading day for everyone. आज हम देखेंगे BANKNIFTY एंड NIFTY का एनालिसिस, देखेंगे कि आज मार्केट कैसे मूवमेंट हुआ एंड हमारा किस तरीके से ट्रेड प्लान हो सकता था, कहाँ कहाँ पे मूवमेंट हुआ एंड तो हम लोग उसके ऊपर बात करेंगे। तो पहले स्टार्ट करते हैं BANKNIFTY से। ओपन हुआ, उसके बाद एक शार्प डाउनफॉल हुआ। तो हम अगर कल के कंपैरिजन में देखें तो जो कि कल एक्सपायरी था, स्टिल आज मूवमेंट ज़्यादा था कल से। तो आज बहुत बड़ा गैप अप ओपन हुआ, उसके बावजूद एक नीचे तरफ डाउनफॉल हुआ एंड वहाँ पे हमको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखी। देखिए अगर हम यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें तो कि हम यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके देखते हैं कि आज हमारा, आ, नीचे की तरफ कहाँ पे ब्रेकआउट दिखा है एंड हमारा कहाँ पे एंट्री हो सकता था। बेसिकली हमारा एनालिसिस रहता है डेली Trading के ऊपर। अगर आप डेली ट्रेडर हैं, डेली ट्रेड करना चाहते हैं, मोस्टली इंट्राडे करते हैं, तो आप मेरा वीडियो ज़रूर से देखें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाले हर एक मार्केट का अपडेट मिलता रहे। जैसे कि आज हम लोग एनालिसिस करेंगे BANKNIFTY किस तरीके से मूवमेंट दिया है एंड आगे क्या मूवमेंट हो सकता है वो हम अगर हम लोग इंट्राडे का प्लान करें तो देखिए ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी थी एंट्री लेने के लिए। उसके बाद यहाँ से शार्प मूवमेंट हुआ, चार पाँच सौ पॉइंट का नीचे की तरफ मूवमेंट हुआ, तो हम लोग को एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल गई थी प्रॉफिट बुकिंग करे, करने का। देखिए यहाँ पे thirty seven thousand two fifty के आसपास तक आई मार्केट नीचे, ऊपर से नीचे गिर के। तो हम लोग को ऐसे ही ट्रेड का प्लान करना चाहिए जहाँ पे हम लोग को एक शार्प मूवमेंट दिखे और हम लोग, हम अपना प्रॉफिट इजीली बुक कर सके। क्योंकि अगर जिगजैग मूवमेंट रहता है एंड वॉलेटिलिटी रहती है तो क्या होता है कि प्राइस बहुत ही जल्दी अप्स एंड डाउन होता है, तो हम लोग वहाँ पे प्रॉफिट बुक करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। यहाँ पे एक शार्प मूवमेंट था तो हम लोग एक इजीली प्रॉफिट बुक कर सकते थे। यहाँ से फिर से रिवर्स ले लिया एंड हमको फिर से एक थ्री फोर हंड्रेड पॉइंट का अपसाइड मूवमेंट देखे दिखा। यहाँ से three thirty seven thousand two hundred से फिर से हमको मिला thirty seven thousand five hundred तक का फिर से मूवमेंट दिखा, एक अपसाइड मूवमेंट मिला। बट यहाँ पे अगर देखें तो देखिए ये वाला जस्ट हमको ऐसी जगह पे एंट्री नहीं लेनी चाहिए। अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी हमको दिख रहा है कि यहाँ से मार्केट चली गई, यहाँ पे एंट्री ले सकते थे। And we can see here that market haven't crossed thirty seven thousand two fifty. See here it's it was very strong support and यहाँ से मार्केट अगेन रिवर्स ले लिया एंड मूव्ड अराउंड फोर हंड्रेड point. तो यहाँ से फिर से हमको एक चार पाँच सौ पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिला ऊपर के साइड। तो देखिए मार्केट आज एक अच्छा रेंज बना रहा, वॉलेटिलिटी भी रही, तो हमको एक बहुत अच्छी Trading अपॉर्चुनिटी थी हम लोग को। तो फर्स्ट ट्रेड ही एक बहुत ही अच्छी शार्प डाउन साइड थी, तो हम लोग एक पुट बाई करके रह सकते थे एंड हमको एक अच्छा प्रॉफिट बुक करने का चांस था। उसके बाद मार्केट फिर से तीन चार सौ पॉइंट का मूवमेंट दिया। देखिए यहाँ तो मार्केट एक आज एक अच्छी रेंज में रहा। यहाँ से देखिए thirty seven thousand seven hundred से टू फिफ्टी तक का मूवमेंट हुआ, मार्केट अराउंड फाइव हंड्रेड point का मूवमेंट दिया एंड वहाँ पे एक बहुत ही अच्छी वॉलेटिलिटी भी रही, तो हमारा प्रॉफिट का बहुत ही अच्छा चांस था। डिस्कशन किया था जैसे कि ये एक्सपायरी था उसके बावजूद मार्केट एक रेंज में था, वहाँ पे ज़्यादा मूवमेंट नहीं दिखा था। देखिए कल का अगर हम चार्ट देखें तो उसके कंपैरिजन में हम लोग कल वेट कर रहे थे ब्रेक ब्रेकआउट का, ब्रेकआउट कल कहीं, लेकिन आज एक बड़ा बहुत बड़ा गैप अप होके हमको एक ब्रेकआउट मिला एंड शार्प डाउन साइड फॉल मिला, तो हम आज अच्छा ट्रेड प्लान कर सकते थे।
चलिए देखते हैं अभी NIFTY फिफ्टी का किस तरह के मूवमेंट रहा है एंड हमारा क्या ट्रेड प्लान हो सकता था NIFTY फिफ्टी पे। NIFTY फिफ्टी सेवनटीन थाउजेंड के ऊपर ओपन हुए, उसके बाद यहाँ से देखें तो अराउंड हंड्रेड पॉइंट का मूवमेंट दिया नीचे के साइड, तो यहाँ से एक डाउन साइड मूवमेंट मिला NIFTY फिफ्टी में भी। तो आज का मूवमेंट अभी देखें तो NIFTY फिफ्टी बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे है। अगर हम कंपेयर करें कल के हिसाब से तो कल भी हमने कहा था कि Nifty fifty as compare to bank Nifty एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे है, तो हमें इमीडिएट सेलिंग की साइड नहीं जाना चाहिए एंड हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपसाइड मूवमेंट। तो आज NIFTY फिफ्टी अपसाइड ही हुआ, जैसे गैप अप ओपन हुआ उसके बाद एक डाउनफॉल हुआ हंड्रेड अराउंड हंड्रेड पॉइंट एक नीचे की तरफ गई। कभी भी मार्केट अगर बहुत बड़ा गैप अप हुआ ओपन होता है तो डायरेक्टली ऐसे सीधे यहाँ नहीं जाती, ये बात ध्यान रखना कि कभी भी मार्केट बहुत जल्दी से ऊपर की तरफ नहीं जाती, थोड़ा सा नीचे आएगी उसके बाद ही जाएगी। तो यहाँ से गैप अप ओपन होने के बाद हम यहाँ तक देखिए अराउंड अराउंड हंड्रेड पॉइंट का मूवमेंट दिया नीचे की साइड। उसके बाद फिर से NIFTY फिफ्टी एक रिवर्स ले लिया एंड फिर से अराउंड हंड्रेड वन फिफ्टी पॉइंट का अपसाइड मूवमेंट दे दिया। यहाँ से देखिए, यहाँ से अगर हम देखें सेवनटीन थाउजेंड से अराउंड सेवनटीन थाउजेंड वन फिफ्टी तक का मूवमेंट हुआ था। आज NIFTY फिफ्टी बहुत ही अच्छा था मूवमेंट। अगर हम देखें तो दोनों साइड ही मूवमेंट हुआ। फर्स्ट हाफ में डाउन साइड का मूवमेंट था अराउंड हंड्रेड पॉइंट का, उसके बाद हम लोग देखें तो फिर से एक ब्रेकआउट मिला है ना एंड अपसाइड मूवमेंट दिया अराउंड वन फिफ्टी पॉइंट का। तो आज ओवरऑल NIFTY फिफ्टी का मूवमेंट बहुत ही अच्छा रहा एंड हमको बोथ साइड मूवमेंट दिया, बाइंग का भी दिया सेलिंग का भी दिया, तो हम लोग इसके हिसाब से अपना ट्रेड प्लान कर सकते थे। तो अगर हम देखें तो अभी दोनों ही इंडेक्स स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे है, BANKNIFTY एंड NIFTY दोनों ही एक अपसाइड मूवमेंट की तरफ दिख रहा है। अगर हम देखें तो आज दोनों ही गैप अप ओपन होके एक डाउन साइड मूवमेंट दिया, उसके बाद दोनों ही इंडेक्स ने रिवर्स ले लिया। तो अगर हम नेक्स्ट का एक्सपेक्टेशन दें तो अगर एक ब्रेकआउट मिलता है ऊपर के साइड तो हम लोग फिर से अपसाइड मूवमेंट का ही एक्सपेक्टेशन कर सकते आने वाले मार्केट के लिए। तो मेरे वीडियो में आपको डेली Trading के ऊपर एनालिसिस मिलेगा कि आप कहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं, कौन से पॉइंट पे आपको एंट्री लेनी चाहिए, कहाँ पे एग्जिट लेनी चाहिए एंड हमारा क्या एक्सपेक्टेशन होना चाहिए, कहाँ तक का मार्केट मूव कर सकता है। तो आपको ऐसी एनालिसिस देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें, मेरे आने वाले हर एक वीडियो का आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके।